आज हम महाभारत की एक सांच जो भारत भूचन अगरवाल द्वारा लिखित है और एक एतियासी के टांकी है वो पढ़ेंगे अब जैसे महाभारत की जो स्टोरी है या महाभारत का जो युद्ध है अधिकतर वच्चों को पता है या अभी अभी टीवी सिरेल भी चालो जी पहले भी हो चुकी है अभी लॉक्डाउन में वापस आपको दिखा है शायद आपने देखा हो अपनी जो एक आंकी है वो एक आ सत्रा दिन तक घमासान युद्ध चलता रहा अब पहला क्वशन है कि ये महाभारत का युद्ध क्यों और किन के बीच हुआ अब ने से आपको पता है कि महाभारत का युद्ध हुआ कवरो और पाड़ों के बीच अब शांतनु जो है ये तीन पुत्र है शांतनु के सबसे बड़ा बिश्वा जो गंगा पुत्र था दूसरा जो था वो दूतराष्ट और तीसरा पाड़ों अब भिश्वा जो है गंगा पुत्र इनका नाम देववर्द भिश्वा भिश्वा था इनोंने राजगद्दी पर न बैठना और आजीवन पुआरा रहने की प्रतिग्या देश्वा अब इसके बाद जो दूसरा बेटा है वो है दूतराष्ट फिर हस्तिनापूर का राज्य दिगार किसके पाद जाता है दूतराष्ट के पाद लेकिन दूतराष्ट जनमांद थे जनम से ही अंदे थे जिसके कारण उन्होंने हस्तिनापूर का राज्य कारोभार पांडू पर सोपा कुछ साल पांडों ने कारोबार किया लेकिन कुछ साल बाद उन्हों ने वो हस्तिनापुर का राज्य दृतराष्टों को सोग दिया और वे वन्वास चले ले और वही पर उनकी पृत्ति हो गए अब उत्तरा दिकारी थे दृतराष्टों लेकिन दृतराष्टों ने दिया राज्य कारवार पांडों के अब यहां पर जो है वहां पर जो है वो जगड़ा कि हस्तिनापुर का राज्य कौन पांडवों का कहना था कि उनको से पांच राज्य मेरे तो भी काफे है लेकिन दृतराष्टों का बड़ा पुत्र दुरियो अध्रल्वों था वो पांडवों को सुई के नोग की जगे देने की लेवी तैयार ने और इसलिए हस्तिनापुर का राज्य प्राप्त करने के ल अब युद्ध में कौन जीता, कौन हारा, कौन कैसे जीता, कौन कैसे हारा, किसने चल्कपट किया, किसने धर्म के रास्ते पर चला ये सब आपको माहाभरत की कहानी में मिलेगा अभी हम जो अठारवादी है जो हमारा युद्ध चल रहा है वो हम इस एकांकी में पढ़ेंगे अब आपके सामने टेक्स बुक होगी पेड नमबर 69 अब इस कहानी का उद्देश्ट क्या है इस कहानी की सार्थमता क्या है और इस एकांकी का पात्र परिशे अभी देखो आपके सामने टेक्स बुक है जरा खोलो पेड नमबर 69 पर पात्र परिशे ऐसा लिखा है उदर पहला पात्र है दुरुतराष्ट महाबारत काल के हस्तिनापूर के जन्मा अंधर राजा जो जनम से ही अंदे थे जो दुर्योधन के पिता थे पांडू इनके छोटे भाई और पांडू भनती जे थे उसके बाद यह संजय जो दुरुतराष्टर का मंत्री था और उसको जो दिव्यवाणी मिली थी उस दिव्यवाणी से यह संजय युद्ध का विवरण दुरुतराष्टर को हमेशा कहता था वैसे जो रिशिमुनी वहाँ आये दे दुरुतराष्टर के पास उनका कहना था कि मैं आपको दिव्यदुष्टी दे सकता हूँ तो आप अपनी आखों से महाभारत का युद्ध देख सकते हैं लेकिन दुरुतराष्टर ने मना किया दुरुतराष्टर ने कहा कि नहीं आप ये दिव्यदुष्टी संजय को ही दे दीजिए संजय मुझे सब बताएगा और इस प्रकार दिव्यदुष्टी किसको मिली सं अभी सैंट, उसमें से सबसे बड़ा दुरुतराष्टर जो राजा थे ये दुरियदुष्टास से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं युद्धिष्टीर है फाज पांडवे वसे सबसे बड़े, फाज पांडवें। दूसरा भीम, तिसरा हर्जुम, चौतानकोल, पाच्वा सहदेव, ऐसे पाच पांड़ों, जिनकी माताश्री कुंती, भीम जो है युदिश्री के छोटे भाई, ये गदावे बहुत निपुन थे, बखुवी से गदाव के साथ युद्ध कर लेते थे, और ये युद्ध कहा हो रहा है, कुरुक्षेत्र के निकट, वैसे महाभारत का युद्ध हुआ है कुरुक्षेत्र में, अब इसको कुरुक्षेत्र नाम क्यों दिया गया, क्योंकि जो कुरु है, ये उनका वंश था, और उनके वंश के नाम से, उस जगे को नाम दिया गया कुरुक्षेत्र, ज वहाँ ये महाभरत का बहुत बड़ा युद्धव हुआ था। लेकिन अपने एकंकी में जो कुरुक्षेत्र है उसके कुछी दूरी पर एक सरोवर है एक तालाब है जो कहा है द्वयत्य वन के पास वन का नाम है और उसके पास ये जलाशे है ये सरोवर है ये तालाब है और वहाँपन ये ड्रामा ये प्ले ये नाटक किया जा रहा है चलि समय है सांच अब मैंने हाँ अभी महावारत की एक सांच उसका उद्देश्या और उसकी सार्थता फ्वेशन में पूछी जा सकती है इसके लिए आब इसका स्क्रिन्चॉट ले लिजे और नोट्बूक में नोट्डाउं कीजे स्क्रिन्चॉट ले लिए ले ले आपने स्क्रिन्चॉट नोट्बूक में नोट्डाउं भी करना है और अब्यस्ली क्या करना है नोट्बूक में रखना है ऐसे ही नहीं उसको बढ़ना है चलिए पेरिन नमबर 69 पे अपनी एकांकी हम चुरू करते है समय है सांज का उसका सिर्षक ही है सांज अब इस एकांकी को ये सिर्षक क्यों दिया है जैसे जिस प्रकार हम दिन के अंद को सांज से सम्मोधित करते हैं सांज होगी में तो वैसे इस कहानी में महा भरत में दुर्यो धन जो अंत है वो महा भरत की एक सांज में अंत का प्रतिक है और इसलिए कहानी का शिर्षक जोหलै वो महा भरत की एक सांज बिल्कुल सार्थक हि अब ये जो एकांकी ने ये आपको क्या बताना चाहती है या क्या बताना इस एकांकी का उद्देश है अभी ऐसा वास्तवित भी होता है कि घर या संपत्ति को लेकर भाई भाई भाईयों के बीच हमेशा जबड़ा होता है मुझे उतना है दिया मुझे इतना है दिया मुझे इतना चाहिए मुझे उतना चाहिए फिर भाई भाईयों के बीच मारा मारी वगएरा वगएरा लेकिन कभी भी घर हो या संपत्ति हो इसको लेकर भाई भाईयों में कभी भी शत्रुता नहीं होनी चाहिए अगर कोई भी भाई, शत्रुता करता है, पुरुरुता करता है, पूटनिती अपनाता है संपत्ति पाने के लिए लेकिन हमेशा जो पूटनिती करता है, चाल चलता है, उसी का अंतब पहले होता है ये बताना इस कहाने का उत्रेश है जैसे हस्तिनापूर का राज्य प्राप्त करने के लिए दुर्योधन ने बड़ी ही कुरूरता से अपने ही स्वजनों का वद किया अपने ही भाईयों को जिवित चलवा देने की भी कोशिश कि बहुत अधर्मकिया रास्ते बर चल कर उन्होंने वो हस्तिनापूर का राज्य पाना चाहा लेकिन हुआ गया अंतमे उनी की उरुत्य हुई वो जीत नहीं पाए इसलिए धन्या संपत्ति को लेकर भाई भाईयों के बीच कभी भी लड़ाई जबड़ा नहीं होना चाहिए यह बताना इस एक आंकी का उद्धिश देखो सारंगी पर आलाप उठता है यह सारंगी क्या है यह सारंगी एक मुजिकल इस्टुमेंट है आलाप उठता है बतने तो ड्रामा है प्ले चल रहा है बैक स्टेट जो है उसमें से धून सुनाई देती है आलाप मतलब धून वो धून को सुनकर ऐसा रगता है कि शायर यहाँ पर कोई सैट घटना हुई है दुखी घटना हुई है ऐसा ही टून गज रहा मैं। कि दुरुद्राश्ट्र थंड़ी सास लेकर दुख बरी सास लेकर कह नहीं सकता संजै किसके पापों का परणाब ए ? संजय कौन था, संजय गुरुतराष्टर का महामंत्री, किसकी भूल थी जिसका भीशन विश्फल हमें मिला, किसके पापों का परिणाम है ये, मतलब मैं ऐसा क्या गलत काम किया, कि जिसका परिणाम नतीजा ये हुआ, क्या, किसकी भूल थी जिसका भीशन विश्फल हमें मिल बिशन विश्फ़ल किसको कहा है बिशन अन्तल्ट घयारब और विश्फल किसको कहा है जो महाफरत में उनकी हार हुई उसको कहा है ओ, क्या पुत्र मोह अपराज है पाप है अगर आपको पुझा जाये तो क्या कहेंग Sometimes पुत्र से प्यार करना पाप है क्या बिल्कुल नहीं लेकिन पुत्र के अनुचित बात को उचित मानना ये पाप है बेटे से हर पिता प्यार करता है लेकिन अगर वो कई गलत होता है तो पिता को उसको बताना भी चाहिए लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि दुरुद राष्टर दुरियोधन से बहुत अधीक प्यार करते थे और उस अधीक प्यार के कारण दुरियोधन की हर अनुचित बात को उनहोंने उचित माला राधनेतिक कर्तव्य जो है उनको उनोंने नाकारा, मतला रिजेक्ट किया नई नई दुर्योधन ऐसा जाता है तो ऐसा ही होगा और वो जो नैतिकता है वो जो कर्तब है उसको रिजे किया और पुत्र को अहम स्थान दिया पुत्र को पहला स्थान दिया और क्या हुआ नतीजा बहा भारत क्योंकि दुर्योधन मानने के लिए तैयार ही नहीं था पांडव क्या कहते थे कि इन्रप्रस जो हमारा गया है वो हमें दे दो तो युद्ध नहीं होगा लेकिन अगर वो नहीं दिया तो पिर युद्ध होगा लेकिन दुर्योधन का कहना था कि नहीं नहीं हम उनको इन्रप नहीं देंगे और युद्ध जरूर होगा दुरुद्राष्ट को पता था दुरुद्राष्ट थे रोणा चारे थे रूपा चारे थे विदूर थे सब भीश्म भिताम होते सब कहना था कि इंद्रप्रस उनको दे दिजे अस्तिनापूर अपने पास मतलब कोई मावारत नहीं होगा कोई कुन करा बनाई होगा किसी को हमें खोना नहीं पड़ेगा लेकिन दुरुद्राष्ट थत होगा जरूर होगा किसी की भी बात दुर्य वर्धन नहीं मारी, अगर यहां दुरुतराष्टर समझा थे, कि नहीं, तो दुर्य वर्धन कुछ नहीं करता हूँ, लेकिन दुरुतराष्टर दुर्य वर्धन के खिलाब कुछ नहीं होते थे, उसकी हर एक बात को वो सर्वसंबत थे, हाँ, जो मेरा बेटा कहता ह बड़ों की सलाहा वो नहीं मानते थे उन्होंने अपना ही काम किया क्या मैंने कभी भी कभी भी क्या कहना चाहते है गुरुतराश्चर कि मैंने कभी भी अपने बेटे और अपने भाई के बेटों में भेद नहीं किया तो यहां पर ऐसी अन्होनी क्यों हुई संजय शांत मुवारच अभी संजय समझाने के सिवा और क्या कर सकता है जो हो जुका उस पर शोक करना विरत है यह तो हम भी आपको कहते हैं जो बीट गई सो बीट गई उसको भूल जाओ बीटी हुई बातों को याद करने से अगर हमें दुख मिलता है या उससे कोई हासिल नहीं होता है तो हमें उस बातों को याद क्यों करना है तो संजय यहाँ पर यही कहना चाहते है कि महाराज शान्त हो जाओ जो हो चुका उस पर शोक करना मिलते हैं अभी युद्धतव हो गया दुर्यदन तो हार गए और पांडव जीत गए अब उसको हम बतला सकते हैं क्या नहीं तो फिर शोक करने का क्या मत्त है अब इस नेक् लेकिन यह डायलोग है संजय का इसलिए आप इदर जुरुत राष्टर कट करके महाँ पर संजय करते हैं डायलोग किसका है संजय का देखो आत्मरक्षा का और कोई उपाय न देखकर महामली सुयोधन द्वायत्यवन के सरोवर में गुज गए मैंने आपको क्या कहा युद अपने आपको पचाना का कोई उपाय न देखकर उपाय रास्ता महाबली सुयोधन महाबली बहुती बल्वान गदा युद में बहुती पारंगत निपुण महाबली सुयोधन द्वायत्यवन के सरोवर में गुज गए क्यों गुज गए अपनी रक्षा करने के लिए कहा गुज गए द्वायत्यवन के सरोवर में महाबली सुयोधन लेकिन हमें कैरेक्टर में तो दुर्योधन दिया है तो सुयोधन उनका वास्तविक नाम था मिनिं अच्छा और योधन मतलब योधा मतलब दुर्योधन बहुत अच्छा योधा था बहुत भखुबी से लड़ता था लेकिन ऐसे कुछ कर्म उन्होंने किये ऐसे कुछ कृत्य उन्होंने किये कि उनके कृत्यों के कारण उनका नाम दुर्योधन हुआ और उसके जलस तंबो में चिपकर बैठे रहे जलस तंबो में पानी में जो पूल होता है खंबा होता है उसके पीछे चुपकर बैठे रहे अब आप बच्चे सोच रहे हैं कि जलस तंबो में कैसे चिपकर बैठा तो पहले सारे लोकते उनके पास मायावी शक्ति थी वैसे मायावी शक्ति दुर्योधन की पास भी थी इसलिए वो उस चक्ति का सहरा लेकर उस पाने में मस्ता आराम से बैठ गये उसको कोई तकलिप ने पर न जाने कैसे पांडवों को इसकी सुजना मिल गई किसकी की दुर्योधन दुएत्यवन सरोवर में कुस गए है और वे ततकाल रद पर चड़कर वहां पहुँच गए ततकाल तुरं उसी समय रद की गड़गडा हट क्यूंकि रद चल रहा है कहां जा रहा है दुएत्यवन सरोवर के पास रद रुप गया भीम का डायलोग देखो लीजे मारज यही है दुएत्यवन का सरोवर वे अहेरी कहते थे कि उन्होंने दुर्योधन को इस जल में छुपते हुए देखा है अहेरी शिकारी वहां जो हंटिंग करते है जो शिकार करते है वे अहेरी कहते थे कि उन्होंने दुर्योधन को इस जल में छुपते हुए देखा रहे है एसे पता चला पांडवों को एक अहेरी द्वारा जुदिष्टिर आओ हम लोग उसे बाहर निकालनी की चेश्टा करें चेश्टा करना प्रयास करना खोशिश करना जल की कलकल भनी मतलब जल का आवाद आ रहा है जुदिष्टिर आवाद देता है पुकारदा है पुकारना आवाद देना ओ पापी अरे ओ कप्टी कप्टी धोके बाज दुरात्मा पूरी आत्मा तुर्योधन क्या स्रियो के भादी जल में चुपा बैठा है बाहर निकला देख तो काल तुझे ललकार रहा है वो पाच प्लस उनका सार्थी क्रिश्ण और दुर्योधन अकेला देख तो काल तुझे ललकार रहा है काल पुरुत्यू कोई उत्तर नहीं सामने से भीम कहता है भीम जोर से चिलाता है दुर्योधन अरे अपने सारे सहयोगियों की हत्या का कलंक अपने माथे पर लगा कर तुझे लज्जा नहीं आती सहयोगि मतलब उनके साथ रहने वाले उनके साथी हत्या का कलंक अपने माथे पर लगा कर मतलब क्या कि भीम ने दुर्योधन ने अपने सहयोगियों की हत्या की और फिर भी कायरों की भाती कायरों की तरह दरफोग लोगों की तरह तुम तो यह योद्धा हो और योद्धा को यह बात नहीं शुबा देती है कि जो चिपकर बैठे अपने प्राण बचाता फिरता है तुझे लज्जा नहीं आती किसको? तुम तो महावली हो तुम महावली योद्धा को ऐसा चुपकर बैठना शुबा नहीं देता है तुमको लज्जा नहीं आती है ऐसे चिपते बढ़कर युदिष्टिर कहता है लज्जा उस पापी को लज्जा भीमसेर ऐसी अनहोनी बात की तुमने कलपना भी कैसे की कौन सी अनहोनी बात? लज्जा मैसूस होने की उस इंसान को कोई लज्जा मैसूस नहीं होई जो अपने सगे संबन्नियों को गाजर मुली की भाती कटवा सकता है गाजर मुली अपको पता है जो हम सेलेट में नालते हैं, वो काटते समय क्या हमें कोई तक्लिफ होता है कि नहीं नहीं मैं उसको कैसे काटू, उसको लगेगा, ऐसा सोचते हैं, नहीं, वैसे ये दुरियोधने, अपने जो सगे संबंदी थे, उनको ठीक उसी तरह मारा या उनकी खत्या की, उनको लग जा में ऐसी घटना घटी, जो दुरियोधन है, इसका मित्र, पुरोचन, इस पुरोचन के माध्यम से या पुरोचन के दुआरा उन्होंने लाक्षा गुरुव बनवाया, वैक्स का घर बनवाया, और उनको कहा कि तुम वहार रह सकते हो, कुंती मात्रा के साथ, लेकिन वो जल कि उनको इस लाक्षा गुरुव में जिवित जलवा देंगे, तो जब उनको पता चलता है, तो उनका प्लान पुरा होने से पहले ये पांच पांड़ो अपनी माता पुर्वति के साथ, वहां से निकल जाते हैं, लेकिन दुरियोधन उनको पता ही नहीं, उनको ऐसे लगता मामा जो होते हैं, शकुनी मामा, जो हर वक्त पांडवो के किलाब, और हर वक्त दुरियोधन को कुछ नो कुछ आइडिया देगी, हम ऐसा करेंगे, लेकिन पांडवो को जीतने नहीं देंगे, फिर वो जला देते हैं, उनको पांडवो को मार दिया, अब हस्तिनापुर का रज्य हमारा, लेकिन उनको तो पता है नहीं, क्या, कि वो तो चले गए, लेकिन बाद में उनको पता चलता है, कि उनका प्लान दो फ्लॉप हो गया, मतला ऐसा था है दुरियोधन कि अपने भाईयों को जिवित जर्वा देने वेवी उसने संकोच नहीं किया, तो उस व्यक जब महा भारत यूद में ऐसा वक्त आता है कि शकुनी मामा कर्ण, दुश्यासन, दुर्योधन एक तरफ से और पांच पांडव एक तरफ से उस राज महल में द्यूद क्रिडा कहते है, अब यह जो शकुनी मामा होता है, यह उसके पास यह द्यूद क्रिडा की विद्या हो क्योंकि पूछा जाता है कि वो आपको कितने नंबर चाहिए, फिर युदिष्टिर बोलेगा एक, तो जानम उसके दो डालेगा, और दुर्योधन बोलेगा कितने चाहिए, तो बराबर उतने ही पांट डालता था, और ऐसे करते करते, युदिष्टिर अपने भाई, अपन इन्रप्रस्तराज इतना ही नहीं, तो अपनी पत्नी द्रवपदी को भी दावपे लगा देता है, और वो हार जाता है, इसका मतलब वो द्रवपदी को हार गया, और द्रवपदी दुर्योधन की बन गई तासी, बदला तो लेना ही था, इसके लिए जान उसकर भरी सभा मे दुष्यासन उसको बाल की घीशते हुए वहाँ पर लाते हैं और उसका चीर हरन, वस्त्र हरन करते हैं, और वस्त्र हरन करता है दुष्यासन और वहाँ पर सारे बैठे लोग ही है, ऐसे हसते हैं, तो जो मनुष्य अपनी भावी का अपमान करने का आनन ले सकता है, उसका ल हसलो, जितना जी चाहे हसलो, पर यह न बुलना कि मैं अभी जीवित हूँ, मेरी भुजाव का बल अभी नश्क नहीं हुआ है, अभी भी उसका गमन है, तो युदिश्चिर कहता है, अरे नीच, अभी तेरा गर्वच चूर नहीं हुआ, मेरे पस्ताकद है, मैं सुर्यदन हूँ, मैं महाबली हूँ, ए जो घमन है, अभी भी चूर नहीं हुआ, नश्ट नहीं हुआ, यदि बल है तो आन महर, और हमको पराजित करके राज्य प्राप्त कर, वहाँ बैठा बैठा क्या विर्ता बखान तरे, क्या विर्ता बखान रहा तारीफ करना है, तू क्या समझता है, हम तेरी थोती बातों से डर जाएंगे, थोती बाते, बे मतलब की बाते, व्यर्त की बाते, हमने डरने वाले अभी, दर्योदन, अपने स्वारत के लिए, अपने गुरुजनों, बन्दू पांधवों का निर्ममता से वद करने वाले, गुरुजन, जैसे उनकी गुरु ते द्रोणाचारिय, पुरुपाचारिय, विश्मपिता मह, उन्होंने वद किया मतलब उन्हें करना पड़ा, क्यों? क्योंकि वो कवरों के तरब से लड़ रहे थे, इसलिए उनको उनका वद करना पड़ा, हट्या करनी पड़ी, उन्हो तो महान थे ही, लेकिन यहाँ पर तो दुरियोधन ने कहा है, तो क्या दुरियोधन सज्मुझ उनको महान पहरा है? जी नहीं, तो ये व्यंग है, दुरियोधन व्यंग कर रहा है कि तुम तो बड़े महान हो, लेकिन इन महान पांड़ों के रप्त की प्यास अभी तक बु कि तुम्हारी प्यास अभी तक नहीं बुजी है और युदिष्टिर सुयधन कायर नहीं है कि दर्पोग नहीं है कि वह प्राण रहते तुम्हारी सत्ता स्विकार नहीं कर सकता हूं है माता है वह तुम्हारी सत्ता शाषन स्विकार नहीं करेगया शाषन जब तक वह यक Edwards है वह है तक इसी आपको जड़ नहीं करेग का ऐसा दुर्योधन युदिष्टिर्ल को कहता है अब भी उत्र क्या देता है था है तो फिर आणाज़ अब दिखा अपने पराक्रम, क्या गह रहा है वो कि स्योधन कायर नहीं है, अगर स्योधन कायर नहीं है, तो जल में क्यों चुपकर बैठा है, तो बहरा, और बहराने से क्या कर, यूत कर, और अपनी वीरता हमको दिखा दे, जिस कालागनी को तुने वर्षो गृत दे कर उभारा ह समझा है, कालागनी मृत्यू की ज्वाला, लिखो, कालागनी मृत्यू की ज्वाला, तुने वर्षो गृत दे कर उभारा है, गृत को घी कहते है, लेकिन यहाँ पर है इर्शा और उभारा, बढ़ाना, एक उधारन दे सकते हैं, जैसे कोई पुजा पार्ट होता है, हमारे घर में यंग्य होता है, हवन करते हैं हम लोग, तो हवन जलता रहे, या बहुत तेज जले, इसलिए जो पुजारीजी होते हैं, जो पंडित होते हैं, वो उसमें घीर आते हैं, ताकि वो जो ज्वाला है, वो ज्वाला भढ़के, वैसे यहाँ पर यह जो मुरुत्यू की ज्वाला है यह किसने भड़काई दुर्योधन में उसकी लप्टों में साथी तो स्वाहा होगे जो तुमने ही आख जलाई उसमें तुम्हारे साथी ही सारे स्वाहा होगे वीर गती को प्राप्त हुए उसके घेरे से तू क्यों बचना चाहता है जो आख तुमने जलाई उसमें साथी नश्ट होगे तो तुम कैसे बचना चाहते हो एक बाद समझ ले अच्छी तरह समझ ले यह जुआला जो है तेरी आहूती लिये भिना शान्त नहीं होगा यह जो कालागनी है जब तक तुम्हारा बलिदार नहीं होगा यह यग्य शान्त नहीं होगा ऐसा भी में कहते हैं दुरियोद हैं जानता हूँ इंदुष्टर जानता हूँ क्या जब तक तुम्हारा बलिदार नहीं होगा यह कालागनी शान्त नहीं होगी भली भाती जानता हूँ भली भाती मतलब बहुत अच्छे से मैं जानता हूँ किन्तु सोच लो मैं ठक कर चूर हो गया हूँ लड़ाई करते करते वो ठक गया है मेरी सभी सेना तितर बितर हो गई है मतलब उसके पास कोई सेना नहीं है कोई हत्यार नहीं है सारी सेना पिखर गई है मेरा कवच फट गया है जो अपनी अपना सवरक्षन करने के लिए होता है मेरे शस्त्रास्त्र चूप गए है मतलब मेरे पास कोई हत्यार भी नहीं है मुझे समय दो युदिश्टि किसलिए सारे शस्त्रा दमा करने के लिए लडाई करने के लिए क्या भूल गए कि मैंने तुम्हें तेरा वर्ष का समय दिया था क्या दुरियोधन ने पांडवों को तेरा साल का समय दिया था युद्ध की तैयारी करने के लिए बिल्कुल नहीं युदिश्टि इधासकर कहता है मतलब व्यंक से तेरा वर्ष का समय दिया था दुरियोधन तुमने तो हमें वन्वास दिया था पांडवों को वन्वास क्यों मिला था जैसे मैंने अपको कहा कि वो दियूद क्रिला खेल लाएते और वहां पर ऐसी शर्ट लगाई गई कि अगर तुम हार जाओगे तो तुम्हें वन्वास जाना पड़ेगा 12 साल उन्होंने कबूल किया वो खेल खेले उस खेल में वो हार गए उनको वन्वास जाना पड़े 12 साल वन्वास और एक साल का अग्यात वास भी मिला था यहां सोचकर कि तेरा वर्षय वन्वास में रहेकर हमारा उच्छा ठंडा पड़ जाएगा 13 साल इंसान जंगल में रहेगा तो यूत करने का जो जोश है अबिसली हो तो ठंडा ही पड़ जाएगा हमारी शक्तिक्षिण हो जाएगी कमजोर हो जाएगी हमारे सहायब भी कर जाएगे और तुम अनायास हमपर भी जाएपा सकोगे इसलिए तुम ने तेरा साल वन्वास दिया अनायास मतला बिना प्रयास के इतनी आत्म प्रवंजना ना करो दुर्योधन आत्म प्रवंजना मतला अपनी ही प्रशंसा करना हमेशा यह अपनी ही डिंगे हापता है अपनी ही प्रशंसा करता है मैं शक्तिशाली हूँ मेरे पुजाओ में बॉल है मैं डरफोग नहीं हूँ वगरा वगरा अनायास हमपर भी जाएपा सकोगे अनायास मतला बिना प्रयास के इतने आत्म प्रवंचना अत्म प्रवंचना अपनी ही प्रशंसा करना दुर्य अधन युदिश्टिर तुम तो धर्मराज कहला दे हो तो युदिश्टिर सक्मी धर्मराज थे ही जो भी युद्ध हुआ उन्होंने कोई छल कपट नहीं किया तुमारा दम्व है दम्व अभिमान कि तुम अधर्म नहीं करते है मैं हूँ अगर मुझे ऐसा लगता है कि हाँ मैं सच्चाए के रास्ते पर ही चलने वाले हो तो अभिसलिए मुझे गमण होगा कि हाँ मैं धर्म के रास्ते पर ही चलती हूँ वैसे युदिश्चिर को अभिमान था, गर्व था, प्रावड था किस बात का प्रावड? कि वे कभी अधर्मा नहीं करते थे पिर तुम्हारे रहते, तुम्हारी आखों के आगे ऐसा अधर्म हो अधर्म? अन्याएं? कैसा? कि मैं नहीं हत्ता हूँ, मेरे साथ सेना नहीं है, आप पाच लोग हो, फिर आप हमारे साथ लड़ेंगे, तो यह होगे अधर्मा और आप तो धर्माराज हो, तो आप तो ऐसा अधर्मा करी नहीं सकते सोचो तो, अगर ऐसा हुआ तो, भीम हस्ता है, अच्चा, तो अब तुझे धर्मा का स्मरण हुआ जब से युद्ध चल रहा था, इतने लोगों को छल कपड से मार रहे थे, तब ही तुम्हें धर्मा याद नहीं आया सच है, कायर और पराजित ही अंत में धर्म की शरण लेते है, जो लोग तड़को होते हैं, वही लोग अंत में जब वो पराजित हो जाते हैं, तब उनको धर्मा की याद आती है, और उसी समय वो धर्म का आधार, धर्म का आश्रे, धर्म का सहारा लेते हैं, ऐसा भीम करते ह यहां पर शॉर्प करते हैं और आगे का जो लेशन है वो नेक्स से चल में लेगे